बिस्मिल्लाहिरह्मानिरहेम असलाम वालेकुम आज जो मैं रेसिपी लेकर आई हूँ वो है मौसम के मुताबिक सर्दियों में बहुत ज्यादा पसंद की जाने वाली खाये जाने वाली मीठी सी डिश गाजर का हलवा इसके लिए मैंने लिए यह जूसी और ताजा गाजरे पक्की नहीं चाहिए जूसी होनी चाहिए ताके हलवा बहुत मजेका बने तीन किलो मैंने गाजरे लिए हैं यहाँ पर और दो कप में घी इस्तेमाल करूंगी ड्राइफूट्स जिसमें इंचीर चुवारे किश्मिश बदाम और यह कुछ इलाइची जायके के लिए और खुश्बू के लिए आदा किलो मैं चीनी कर इस्तेमाल करूंगी आप अपने जायके के मुताबिक भी कर सकते हैं और तीन लिटर में दूद कर इस्तेमाल करूंगी डेल लीटर में पास है अभी डेल लीटर में इसमें और शामिल करूँगी खोया बनाने के लिए अब गाजरो को मैं ग्रेट करूँगी और साथ ही साथ मैं खोया बनने के लिए भी रख दूँगी ये देखे मैं गाजरे जो है वो ग्रेट कर रही हूँ और कुछ मैंने जो है वो कर ली है और बाकी भी मैं कर लूँगी अब मैं गाजरो को कड़ाई में डाल रही हूँ मैं गाजरो को मीडियम फ्लेम पर पकाऊंगी और इतनी देर पकाऊंगी कि इनका पानी ड्राय हो जाए गाजरो में पकने का प्रोसेस अभी जा रही है काफियत तक इनका पानी ड्राय हो चुका है हम इसमें शुगर एट कर रही हूँ शुगर एट करने के बाद में से थोड़ी देर और पकाऊंगी ताके शुगर और गाजरे मिक्स हो जाएं गाजरो में मीठा बना जाएं बीच बीच में इसे हिलाते रहना है ताके यह नीचे से बरतन से चिपके नहीं अब मैंने इसे कवर कर दिया है थोड़ी देर के लिए अब मैं देखें इसमें इलाइची शामिल कर रही हूँ इलाइची शामिल करने के बाद मैंने इसमें घी डाल दिया है गी को गाजरों के साथ मिक्स कर लूँगी देखें इसे चलारियों में अब देखें गाजरे इतनी अच्छी तरह हमारा हलवा बनने की तरफ आ चुका है तकरीवन यह बन चुका है देखें अब गाजरों ने घी छोड़ना शुरू कर दिया है घी इसमें अलग हो रहा है अब मैं खोई की तैयारी कामर शुरू कर रही हूं उसके लिए मैंने दूद को वाइल करने रख दिया है और इतनी देर पकाऊंगी कि यह थेक हो चाहिए देखें यह अब थेक हो रहा है देखें यह खोई हमारा बन चुका है देखें अब मैंने इस खोई को निकाल दिया है बर्तन में डाल दिया है अब मैंसे इस हलवे में जो मैंने त्यार कर लिया तो उसमें मिक्स कर रही हूं यह देखिए यह गाजरे गाजर का हलवा और खोया मिक्स हो रहा है अच्छी तरीके से अब यह गाजर का हलवा त्यार हो चुका है मैं आपको इसे बर्तन में डिश आउट करके दिखा रही हूं सर्फ करके दिखा रही हूं मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मेरी रेसिपी को लाइक और शियर कीजिए शुक्रिया